गुड मॉनिंग तो अल दिस परवेश खान दिस आईज़ स्टेडी सर्केल डियर स्टुडेंट्स आपके लिए इस चैप्टर का एक्स्प्लेनेशन लेकर मैं हाजिर हूँ एक नर्ष मेड है यानि के जब बच्चे पैदा होते थे तो उनके हवाले कर दिया जाता था जो उनको उनकी कियर करती थी बच्चों की, that is called nurse mate उदै सिंग उदै सिंग की nurse mate थी, पन्नादाए the fourth son of महाराना संगराम सिंग यह उदै सिंग कौन थे, यह उदै सिंग चौते बेटे थे महराना संगराम सिंग के शी यूस तो लुक आफ्टर ता यंग प्रिंस और पन्नादाय क्या करती थी वो उदे सिंग की देख भाल किया करती थी वो अस्थे सेम एज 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 हर सन उदे सिंग की एज कैसी थी उसकी एज बिलकुल उसके बेटे की ही एज जैसी थी वैन उदे सिंग अंकल ट्राइ टू किल हिम जब उदे सिंग का अंकल उदे सिंग को मारने की कोशिश करता है पन्नादाय सेक्रिफाइज दा लाइप आफ आर ओन सन टु सेव उद्या सिंग तो पन्ना ढाय क्योंके उद्या सिंग की नर्समेड थी तो इतनी पतुम स्वारत Pennsylvania थी कि वो अगर हम पूरी कहानी पढ़ेंगे तो पता चलेगा हमे किस तरह से वो अपने बेटे की कुर्बानी देती है अपने बेटे को कुर्बान कर देती है, सैक्रिफाइस कर देती है, उदे सिंग की जान को बचाने के लिए, जब उसका अंकल उसको मारने की कोशिश करता है, डियर स्टुडेंट्स, अब ये एक छोटा सा, क्योंकि जो स्टूरी शुरू होने जा रही है, तो इसको कैसे शुर अथियर आपको देमना अनकी डिरीक ग्रीक मेथरोजी, माईथरोजी, डेमना और पाइथियर जो है, वह करेक्टर स're, यूनान की ग्रीक की माईथरोजी के ग्रेक्टर हैं, नोन फूर देर लिजेंडरी फ्रेंडशिप, और इनकी दोस्ति मशूर थी, या मशूर है, वन ड त्रिरें जब पाहितियास की जबान से जो निर्दैाई और जालिम बश्शा होता है राजा उसकी जबान से उसके खिलाफ़ बात निकलती है और वो अब उस राकिके खिलाफ बोलता है miejआस जिसका नाम डियोनीू Girish था was imprisoned and sentenced to death तो उसको गिरफतार कर लिया जाता है और मौत की सजा उसको सुना जी जाती है पाइथियास requested Dynosius to allow him to visit his family once last time पाइथियास करता है उससे यहाँ रिक्वेस्ट करता है कि उसको एक बार अपनी फैमिली से मिलने दे डैमन एग्री टू बी इन प्रीजन और डैमन जो है उसकी जगापे उसकी जगापे जेल में बंद होने के लिए तैयार हो जाता है इन प्लेस ऑफ पाइतियास तेल ही रिटर्ण जब तक वह नहीं लोटाए में फेल हो गया तो डैमन उसकी जगापे डैमन को मार दिया जाएगा ओवर कमिंग मैनी डिफिकल्टीज पाइतियास रिटर्ण और डाइनोस्टियस ओवर्वेल्म्ड बाइडियर फ्रेंड्शिप एंड बोथ ऑफ दैम गो फ्री तो क्या होता है डैमन यानि बहुत सारी इसके बाद भी पाइतियास रिटर्ण होता है और डाइन यास यह होता है वह उनकी दोस्ती से बड़ा मुतासिर होता है बहुत उसके उपर इसका अफर पड़ता है और वो दौनों को छोड़ देता है फ्री कर देता है लग वर्किन पेर्स डिसकस विदिए और पार्टनर अब जोड़े बना गया अपने क्लास में यह काम करना है, अपने पार्टनर के साथ डिसकशन करना है, अभी जो दो स्टॉरिज छोटी छोटी आपने पढ़ी, उनका जिस्त, What is common to these stories? इन दोने स्टॉरिज में क्या common है? तो इन दोनों स्टोरीज में सैक्रिफाइस कॉमन है, कुर्बानी कॉमन है, what makes people do things for others, क्या ऐसी चीज है जो लोगों को दूसरों के लिए काम करने के लिए प्रेरित करती है, is it love, क्या ये love है, प्यार है, महबत है, फ्रेंड्शिप, दोस्ती है, पैट्रियोटिस्म, देश या फिर वो लोयल्टी है, यानि वफादारी है, now read about the sacrifice that जलकारी made for her friend, आईए अब उस सैक्रिफाइस और पुर्बानी के बारे में पढ़ते हैं, जो की जलकारी ने अपनी दोस्त के लिए दी, उसकी दोस्त कौन थी, रानी लक्ष्मी बाई, और जिसने सैक्रिफाइस किया जहांसी के लिए, अपनी दोस्त के लिए सैक्रिफाइस किया, और जहांसी के लिए, क्योंकि जहांसी की रानी जो थी, वो लक्ष्मी बाई थी, उसकी फ्रेंट थी जलकारी, जलकारी अपनी दोस्त और जहांसी के लिए अपने आपको सैक्रिफाइस किया, आईए पढ़ते गाव में एक निडर और बोल्ड यानि हिम्मत वाली लड़की रहती थी, छोटी सी लड़की रहती थी, her parents had died when she was very young, जब वो बहुत छोटी थी तो उसके माता-पिता मर चुके थे, तभी मर गए थे and she lived with her relatives और वो अपने रिष्टेदारों के साथ रहती थी, she loved to climb free and swim in the river, उसको बहुत अच्छा लगता था, उसको बहुत अच्छा लगता था, नदी में तैरना, पेड़ों पे चढ़ना, she was also a willing worker and could stand long hours of strain and hardships, strain means the effort needed for hard work, ठीक है, तो she was also a willing worker, यानि के वो खुद से, उसके अंदर तलब थी, चाहत थी, के वो क्या करे, मेहनद करे, जद्धो जहद करे, काफी long hours of strain, वो बहुत मेहनद करती थी, और जद्धो जहद करती थी, the villagers liked her, गाउंवाले उसको पसंद करते थे, for she was good natured, और उसका अखलाग भी अच्छा था, उसका behavior भी अच्छा था, इसलिए लोग भी उसको पसंद करते थे, once, एक बार, when a leopard had attacked her, जब एक leopard ने, चीता ने, उसके ओपर attack किया, the girl had fought it single-handedly, तो लड़की कैसे लड़ी, लड़की सिंगल हैंड, यानि अपने हातों से उससे लड़ी, and killed it with nothing more than a study stick, और लड़की ने उसको मार दिया, जब कि उसके उसके पास कोई चीज़ नहीं थी, सिर्फ उसके पास एक मजबूत लकड़ी थी, उसी से उसने चीता को मार डाला, after that, इसके बाद, she was nicknamed जलकारी, meaning the tigress, और इसके बाद उसका नाम पढ़ गया जलकारी, जिसका मतलब होता है, tigress. अच्छो, dear students, यहाँ पर words के meanings भी दिये हुएं, strain, effort needed for hard work, यानि strain का मतलब क्या है, मुश्किल काम के लिए जो मेहनत होती है, जरूरी, वो, single-handedly, without any help from others, बिना किसी मदद के, sturdy, strong, मजबूत. When जलकारी grieve up, she got married to a soldier in the army of Rani Lakshmi and went away to live with him in Jhansi. तो क्या हुआ जब जलकारी बड़ी हो गई, तो उसकी शादी हो गई, एक soldier के साथ, एक सिपाही के साथ, जो के काम करता था, Rani Lakshmi भाई की आरमी में, और वो अपनी जगा से, अपने गाउं से, जहांसी चली गई. That was how the Rani chanced to see her one day. एक बार ऐसा मौका आया कि Rani को चांस मिला, मौका मिला, उसको देखने का, She shall be my companion. The Rani ordered. तो Rani ने उसको देखा, और उसकी potential, उसकी सलाहियत का अंदाज़ लगाने के बाद कहा, order दिया, कि ये मेरी साथी होगी. The Rani ordered. For the liked, for she liked the girls, frank and fearless man. क्योंकि उसको जलकारी के जो frank and fearless manners थे, वो पसंद आये Rani Lakshmi भाई को. They became good friends and every day the two young women went out riding together, तो वो दोनों क्या हो गई? जलकारी और Rani Lakshmi भाई, बहुत अच्छी दोस्त बन गई. और दोनों women क्या करती थी? बाहर जाती थी, riding together, घोड़ सवारी के लिए बाहर जाती थी. They fenced, wrestled and practiced shooting with revolvers and guns. और वो जो थी, वो दोनों यानि के practice करती थी, they fenced, wrestled and practiced shooting with revolvers and guns. तो वो क्या करती थी? यानि अपने घोड़े को fence से कुदाने की practice करती थी, कुष्टी लड़ती थी, और निशाने बाजी की practice करती थी, रिवॉल्वर्स और गन्स के दुआरा. Those were troubled times, and everywhere there were rumors of war. वो जो उस वक्त का समय था, वो बहुत ही मुश्किल का समय था, और हर जगा अफवाएं उड़ रही थी, लड़ाई की. अंग्रीजों से लड़ाई चल रही थी, उसकी अफवाएं उड़ रही थी. The British had expanded their territory in India, यानि उस वक्त में British जो थे, अंग्रेज जो थे, वो अपनी territory को, अपने राज्य को, समराज्य को बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे. They had a trading company, called the East India Company. क्योंकि उन्होंने यहाँ भारत आने के बाद, जैसा आपको पता है, students, एक ट्रेडिंग कंपनी शुरू करी थी, जिसका नाम था इस्ट इंडिया कंपनी. Its officers ruled the people of the land harshly, और इसके जो officers थे, वो हुकूमत कर रहे थे लोगों पर बहुती बेरहमी के साथ. In 1857, fighting broke out, और 1857 में लड़ाई छिड़ गई, all over the country, पूरे भारत में. Everywhere the people rose in rebellion against the British rulers. और हर जगा लोगों ने बगावत कर दी, बेर्टिश के खिलाफ. The British fought back and thousands of people were killed on both sides. अंग्रेजों ने भी लड़ाई करी और हजारों लोग दौनों तरफ से मारे गए. In March 1858, the British troops attacked the fort at Chansi. 1858 में अंग्रेजों के दल ने, अंग्रेजों ने हमला कर दिया चांसी पर. They are heavy guns, bombarded it. अपनी heavy guns के साथ उसको तबाह करने की bombard कर दिया, वहाँ पर गोली बारी कर दिया उन्होंने, अंग्रेजों ने. यह दियर स्टुडेंट्स, यानि इसमें तस्वीर में firing करते हुए दिखाया है, कि किस तरह उन्होंने हमला किया, यह देखे, रानी का खिला है, और चारो तरफ से अंग्रेज उसके उपर गोली बारी कर रहे हैं, यह तोप से हमला किया जा रहा है, कैनन से हमला हो रहा है, गंस से हमला हो रहा है, यह रानी के खिले पर. और इसमें कुछ words और उनके meaning भी दिये हुए हैं, इसका भी साथ-साथ explanation करता है, manner, a person's way of behaving, यानि जो एक आदमी behave करता है, ठीक है, that is called manner, fenced, fought with long thin swords, यहाँ पे fenced का मतब क्या है, लड़ना, fought with long thin swords, पतली लंबी तलवारों से लड़ना, troubled, परिशानी का वक्त है, troubled तो problems को और difficulties को, परिशानी को, मुश्किलों को कहते हैं, expended their territory, यानि के अपने समराज्यों को बढ़ा रहे थे, conquered and ruled more places, trading company, तो आपको पता ही है, a company that buys and sells things and services, यानि वो company जो हरीती और बेशती है चीजों को, rose in rebellion, fought against the government, here the British, यानि के वोई बागी लोग जो होते हैं, यहाँ पे बेटिश के खिलाफ जो लोग लड़े उनको rebellion कहते हैं, bombarded continuously attacked a place with guns, bombs and cannons, यानि लगातार किसी जगा पे हमला किये जाना, गन से, बॉम से और तोपो से, अब आगे क्या होता है, the Rani's troops fought back bravely, जो Rani के दलते Rani की सेना थी, उन्होंने भी बहुत ही बहादुरी से उसका मुकाबला किया, among them was जलकारी, उन्ही के साथ, उन्ही के बीच में जलकारी भी थी, never once leaving her beloved queen's side, और उसने कभी भी अपनी प्यारी Rani की साइट को नहीं छोड़ा था, she rode from one point to another, वो गोड़े से, एक point से दूसरे point तक सवारी कर रही थी, firing at the British soldiers, और इसके साथ साथ British soldiers पे firing भी करती जा रही थी, with a steady hand and a sure aim, और बहुत ही मजबूत हाद से और बिलकुल एकदम सही निशानों के साथ firing भी करती जा रही थी, the enemy fell back, they had not expected such a strong defense of the fort, enemy fell back, यहनी दुश्मन को वापस लोटना पड़ा, वापस हुआ दुश्मन, they had not expected, यह उमीद नहीं थी कि इस तरह से इतने मजबूती के साथ defense किया जाएगा, the British commander telegraphed for help and more troops came rushing in, तो British commander ने क्या किया, telegraph किया, अपने officers को और, और मदद मांगी, तो और बहुत सारे troops आगे, दल आगे, फौजें आगई, और, but the Rani's army is still held on, लेकिन Rani की army उनके मुकाबले पर जमी रही, when the British found that they could make no progress, जब British ने ये पाया कि कुछ भी हासिल नहीं हो पा रहा है, लडाई बहुत जोरों पर चल रही है, they decided to gain entry into the fort at night by steel, यानि के उन्होंने ये तै किया, कि वो किले के अंदर घुश जाएंगे, धोके से, चोरी से, they bribed a man named दुलाजी ठाकुर, उन्होंने क्या किया, कि एक जिसका नाम दुलाजी ठाकुर था, उसको रिश्वत दी, who was in charge of the south gate of the fort, जो कि south gate, किले का जो south gate था, उसका in charge था, in return for a large sum of money, इसके बदले मुनोंने उसको बहुत भारी रखम दी, दुलाजी led them to a spot where there was a break in the wall, दुलाजी ने क्या किया, दुलाजी उनको वहां ले आया, जहां पर दिवार में शगाफ था, या दिवार में च्छेत था, at the dead of night, और बिलकुल रात के अंधेरे में, the British soldiers made their way into the fort, और रात के अंधेरे में British soldiers, यानि के किले में घुज गए, दाखिल हो गए, जहलकारी जब उनको देखा तो जहलकारी ने अलारम बज़ा दिया, with loud cries, the Rani's army took up the fight, and opened fire, and the attackers fell back, यानि के बहुत ही चीख और पुकार के साथ, Rani की आरमी में जंग लड़ी, और उनके उपर, हमलावरों के उपर fires खोल दिये, fire कर दिये, the fighting continued for many days, लड़ाई चलती रही कही दिनों तक, though the Indian troops were full of daring, और बहुत ही हिम्मत के साथ, जो है, Indian troops, Hindustani Rani Lakshmi भाई की सेना लड़ी, they could not withstand British attacks, यानि के वो, लेकिन क्या हुआ, British attack के सामने ठेक नहीं पाए, the enemy fought their way steadily, until they were outside the palace, यानि के वो लोग लड़ते रहे, किले के बाहर भी और किले के अंदर भी दुश्मन जो था, now the queen's advisors begged her to go out of the fort to a safe place, तो queen के जो advisors थे सलाकार, उन्होंने फिर Rani को ये advice दिया, कि आप किसी safe जगा चली जाई है, खिला छोड़ दीजे, तो reluctant at first, Rani Lakshmi भाई agreed in the end, हाला कि शुरू में तो Rani Lakshmi भाई इस बात के लिए तैयार नहीं हुई, लेकिन बाद में वो बाहर जाने के लिए तैयार हो गई, dressed in armor and carrying a dagger and two revolvers, उसने अपना dress change किया, और खंजर लिया, और दो revolver लिये, शी रोड अन रिकागनाइज़ थ्रो दा एनिमी लाइज, और वो पहचानी ना जाए, इस तरह से वहां से गोड़े पे सवार होके निकली, और पहाड़ी के रास्ते से होती हुई वो वहां से एक गेट से निकल गई, जलकारी वेंट विद हर फॉर पार्ट आफ दा वे, यानि के जलकारी भी उसके साथ गई उस रास्ते पर, as soon as she knew that the Rani was safe, जब जलकारी ये समझ गई कि अब Rani safe है, जलकारी disguised in Rani Lakshmi Bai's cloths, जलकारी ने अपने आपको Rani Lakshmi Bai के cloths में यानि पहन लिये उसने, भेज बदल लिया Rani Lakshmi Bai का, and riding her white horse, और उसके सफेज भोड़े पर सवार हो गई, return to the fortress, और वो खिले की तरफ वापस आई, the British soldier saw her and mistook her for Rani Lakshmi Bai, British soldier ने उसको देखा और वो धोके में आ गए, गलती कर गए, और उसको Rani Lakshmi Bai समझे, just as she had intended them to do, जैसे ही, just as she had intended them to do, जैसे ही उसने, यानि के, just as she had intended them to do, जैसे ही उसने उनके साथ, यानि के कुछ करने का फैसला लिया, जलकारी ने, they surrounded her and captured her, and them, then led her to their commander, उन्होंने फॉरण उसको घेर लिया, और उसको पकड़ लिया, और अपने कमांडर के पास भेज दिया, या ले आए, the commander looked at the captive closely, कमांडर ने बहुत करीब से, मुजरिम को देखा पास से, but he was not sure at all that she was, the queen, लेकिन वो समझ गया कि ये queen नहीं है, bring दुलाजी, दुलाजी ठाकुर को बुलाया गया, he ordered his soldiers, दुलाजी will know, दुलाजी को बुलाया गया, और ये order दिया गया, सिपाईयों को, कि दुलाजी इसको जानता है, दुलाजी को बुलाओ, दुलाजी ठाकुर को, जिसने रिश्वत देके, अंग्रेजों को अंदर किया था, इसमें वो dear students, काफी words हैं, और उनके meaning है, telegraphed है, use the process of transmitting a message, long distance, through an electric device, जिसे आजकल mobile है, उस वक्त में, electric device के जरिए से, message को इधर से, उदर बेजने के लिए, telegraphed का use किया जाता था, by steel secretly, जोरी से, bribed रिश्वत, ठीक है, sounded the alarm, warned of danger, जोरी खत्रे की घंटी वजा देना, daring, adventurous, and bold spirit, जोरी हिम्मत, हिम्मत दिखाना, withstand here, not be defeated by someone, with stand का मजब है, हारे नहीं, जमे रहे, reluctant, unwilling, ना चाहते हुए, intended, planned, यानि के, planning करना, captive, a person who has been caught by the enemy during a war, captive, captive उसको कहते हैं, जो, जंग के दोरान, दुश्मन के जरिए से पकड़ा जाता है, when जलकारी सौद दुला जी, her eyes blazed with anger, and she shouted, you traitor, you coward, you shameless, betrayer of your people, तो उसने, जलकारी ने जब दुला जी को देखा, तो उसकी आँखें, यानि चमकने लगी, और उसकी आँखों में घुस्सा उतराया, घुस्से से चमकने लगी, और वो चिलाई, कि तुम धोके बाज हो, तुम कायर हो, तुम, you shameless betrayer, you traitor, you coward, तुम धोके बाज हो, तुम कायर हो, you shameless betrayer of your people, तुमने अपने लोगों के साथ, धोका किया है, the Englishman asked दुलाजी, is this Rani Lakshmi भाई, Britishman ने अंग्रेजों ने दुलाजी से पूचा, क्या ये Rani Lakshmi भाई है, it is not answered दुलाजी, दुलाजी ने answer दिया कि ये नहीं है, do you think it is so easy to capture the Rani, दुलाजी ने कहा, क्या तुम समझते हो, करानी को पकड़ना इतना असान है, the British commander was furious, that they had been tricked, और British commander इस बात पर बहुत गुस्टा हुआ, उसको बहुत गुस्टा है, कि उनको जो है धोका दे दिया गया, उनको, यानि के Rani Lakshmi भाई के जरीए से धोका दे दिया गया, वो जानते थे, वो जानता था, कि अगर जलकारी को फ्री कर दिया, इसको छोड़ दिया, शी वोड़ बी डिंजरस, so शी वोस सेंटेंस तो डैथ, तो वो बहुत हमारे लिए खतरनाक साबित होगी, इसलिए उसको क्या करा, उसको मौत की सजा सुना दी गई, बाई हैंगिंग, और उसको जो है फासी पे लटका दिया गया, I am not afraid of dying, जलकारी answered proudly, जलकारी ने मरने से पहले कहा, कि हम मरने से नहीं डरते, बहुत ही गर्व के साथ उसने कहा, as they led her to her death, जब उसको सजा मौत के लिए लाया गया, she shouted out to the British, उसने चिला कर British से कहा, beware, होश्यार हो जाओ, you will never conquer us, तुम हमें कभी भी जीत नहीं सकते, we will rise again and again, and fight back until we win our freedom, तो जलकारी ने क्या कहा, हम लड़ेंगे, फिर लड़ेंगे, हम उठेंगे और फिर लड़ेंगे, तुम से बार बार लड़ेंगे, जब तक के हम आजाद न हो जाएं, silence, they shouted, वो चिला है, यानि British चिला है, कि खामोश, but she would not be silenced, लेकिन वो खामोश नहीं हुई, as the rope tightened, round her neck, और खासी का पंदा, उसके चारों तरफ टाइट हो गया, she cried out, वो चिलाई, long live India, हिंदुस्तान हमेशा कायम रहे, यानि हिंदुस्तान की इंडिया की लंबी उमर हो, long live लक्ष्मी बाई, रानी लक्ष्मी बाई की लंबी उमर हो, long live freedom, और आजादी हमेशा रहे, रानी लक्ष्मी बाई हमेशा रहे, और भारत हमेशा रहे, ये कहकर, वो फासी के फंदे पे जूल गई, ओके डियर स्टुडेंट्स, ये 6th क्लास का, बज़वर्ट का मैंने चैप्टर एक्स्प्लें किया है, और के लाफ़िज़्ट आपने लुवर्ट का मैंने लोगशा रहे लुवर्ट गजगरेंगेशा थीनुगए चैप्टर वोज़वर्ट का जदे तक वीर्वर्ट मैंने ज़ए,